वेलकम टू किट्टी केलेक्शन बुटिक आज मैं बना रही हूं लहंगे का बिल्लाउज तो उसमें जो बैक पार्ट में और फ्रेंट पार्ट में दोनों में ही मिरर वर्क है उसका जो नेक की वीडियो आज मैं शेयर करने वाली हूं वह मैं बिना बुकरम के बनाने वाली करते हैं लेंगे के विल्लाउज की कि सबसे पहले जितनी भी हमारी कडाही वाला पाट है उतना काट लेंगे हम उसे आदा आदा इंच छोड़के इस तरह से कटिंग करनी है जो इसका अस्तर होगा डबल अस्तर हम इस पर रखेंगे तो अभी मैंने सिंगल अस्तर लिया हुआ है इसी तरह से इसको भी कट कर लेंगे इसके साथ इस तरह से रखेंगे और कट कर लेंगे पूरा अगर हम डबल अस्तर लगाते हैं तो बहुत ही अच्छा लुक देता है विल्लाउज भी और उसमें पैड भी लग जाते हैं अच्छे से जो विल्लाउज वाला फैब्रिक है उसे हम उल्टा रख लेंगे अस्तर के साथ इस तरह से और सिलाई लगाते जाएंगे जहां पर हमारी कड़ाई है उसी के आसपास सिलाई लगाते जाएंगे इस तरह से पूरे में सिलाई करते जाएंगे इसको पूरा कम्प्लीट कर लेंगे सिलाई करके इस पर इस तरह से और इसको पलट लेंगे कटिंग करके इसके साइड साइड से कट कर लेंगे और इसको पलट लेंगे इसमें हमें दूसरा स्तर भी और लगाना है तो बहुत अच्छा निकल का आएगा ये ये इस तरह से कुछ निकल का आएगा हमारा कर दो पर से इसी तरह से इस पर शिलाय लगाते जाएंगे पूरे पर कि इसमें डबल अस्तर लगाया है उमने तो बहुती अच्छा लुक आएगा इसका बिना अभुक्रम के भी बहुती अच्छा लुक देगा यह इस तरह से पूरा complete कर लेंगे और आप देख सकते हो बहुत ही प्यारी हमारी नेक इसकी निकल के आ रही है नेक हमारी complete आप देख सकते हो बहुत ही प्यारा लुक इसका निकल के आ रहा है झाल झाल